मेरा नाम सिया है और मैं हाल ही में 18 साल की हुई हूँ। मैं अपने पिता के साथ एक छोटे से गांव में रहती हूँ, जहां मेरी माँ का बचपन में ही देहांत हो गया था। मेरे पिता शराब के आदी थे और जो भी थोड़ा बहुत कमाते थे उसे भी शराब में गंवा देते थे। उन्होंने मेरी आठवीं तक की पढ़ाई रुकवा दी और मुझे एक धनी जमींदार श्री गोपाल के यहाँ काम करने के लिए भेज दिया। श्री गोपाल की उम्र 55 साल की थी, लेकिन वह अपनी उम्र से काफी छोटे दिखते थे। उनके बड़े से घर में उनके अलावा कोई और नहीं रहता था। मैं उनके घर की सफाई और बगीचे के पौधों की देखभाल का काम करती थी। शुरू में मुझे उनकी उम्र का अंदाजा नहीं था, मैं उन्हें करीब 45 साल का समझती थी, लेकिन धीरे-धीरे मुझे समझ में आ गया कि उनकी असल उम्र कितनी है। एक शाम मेरे पिता मुझे गोपाल के घर छोड़ने आए थे, लेकिन वह मुझे लेने नहीं आए। मैंने बहुत देर तक उनका इंतजार किया, लेकिन वे नहीं आए। तभी श्री गोपाल मेरे पास आए और बोले, सिया, मुझे लगता है कि तुम्हारे पिता आज तुम्हें लेने नहीं आएंगे। घर के अंदर आ जाओ, बाहर इंतजार करने का कोई मतलब नहीं है। फिर उन्होंने मुझसे पूछा, तुम्हारे पापा रात को कब आते हैं? मैं उनके सवाल का जवाब देने से पहले थोड़ी हिचकिचाई, क्योंकि मुझे खुद भी इस बात का ठीक से अंदाजा नहीं था कि मेरे पिता कब वापस आएंगे। श्री गोपाल के आग्रह पर मैं घर के अंदर चली गई। उस वक्त मेरे मन में तरह-तरह के विचार आ रहे थे। पिता की चिंता हो रही थी, लेकिन साथ ही मुझे थोड़ी असहजता भी महसूस हो रही थी, क्योंकि पहले कभी मुझे इतनी देर तक उनके घर पर रुकना नहीं पड़ा था। श्री गोपाल ने मुझे सोफे पर बैठने को कहा और फिर खुद भी पास में आकर बैठ गए। उन्होंने मुझसे मेरे पिता के बारे में कुछ सवाल पूछे, जैसे कि वह अक्सर देर से आते हैं क्या, और क्या उनके शराब पीने की आदत से मुझे परेशानी होती है। मैं चुपचाप उनके सवालों का जवाब देती रही, क्योंकि मुझे ज्यादा कुछ कहने की हिम्मत नहीं हो रही थी। फिर उन्होंने अचानक से कहा, सिया, तुम्हारी उम्र बहुत ही नाजुक दौर पर है, तुम्हें अपने भविष्य के बारे में सोचना चाहिए। मैं चाहता हूँ कि तुम अपने जीवन को बेहतर बनाओ, पढ़ाई करो और अपने पैरों पर खड़ी हो सको। अगर तुम चाहो तो मैं तुम्हारी मदद कर सकता हूँ। उनकी यह बात सुनकर मैं थोड़ी हैरान हुई, क्योंकि अब तक मैंने उन्हें सिर्फ एक मालिक के रूप में देखा था, लेकिन वह मेरे भविष्य की चिंता कर रहे थे। मैं असमंजस में थी कि क्या कहूँ। थोड़ी देर की खामोशी के बाद उन्होंने कहा, रात ज्यादा हो गई है, तुम यहीं रुक जाओ, मैं तुम्हारे लिए एक अलग कमरा तैयार करवा देता हूँ।
सुबह होते ही तुम्हें तुम्हारे पापा के पास भेज दूंगा। मैंने कोई विरोध नहीं किया क्योंकि और कोई रास्ता नहीं था। उन्होंने मुझे एक छोटे से कमरे में ले जाकर सोने को कहा। मैं बिस्तर पर लेट गई, लेकिन मन में कई सवाल उठ रहे थे। क्या यह सब सही हो रहा है? क्या मेरे पापा ठीक होंगे? रात बहुत भारी लग रही थी और नींद आने में बहुत देर हो गई। रात के गहराते सन्नाटे में मैं बिस्तर पर पड़ी थी, लेकिन नींद मेरी आंखों से कोसों दूर थी। विचारों का बवंडर मुझ पर हावी था। पापा कहाँ होंगे, क्यों अब तक नहीं आए? और श्री गोपाल के इरादों को लेकर भी मन में संशय था। आखिर वह मेरी मदद क्यों करना चाहते थे? किसी तरह मेरी आंख लग ही गई थी कि दरवाजे पर हल्की आहट हुई। मेरी धड़कनें तेज हो गई। कुछ ही पल में दरवाजा खुला और श्री गोपाल अंदर आए। वह हल्की आवाज में बोले, सिया, क्या तुम सो रही हो? मैं हड़बड़ाकर उठी और बोली, नहीं, मुझे नींद नहीं आ रही थी। वह धीरे धीरे मेरे पास आकर बैठ गए और बोले, तुम्हें डरने की जरूरत नहीं है। मैं जानता हूँ कि तुम्हारी स्थिति कठिन है, पर मैं तुम्हारी मदद करना चाहता हूँ। बस मुझे थोड़ा भरोसा चाहिए। उनकी बातें सुनकर मेरे मन में और उलझन पैदा हो गई। मैं कुछ कह नहीं पाई, बस चुपचाप उन्हें देखती रही। वह आगे बोले, देखो, तुम्हारी जैसी जवान लड़की को इस दुनिया में बहुत सावधान रहना चाहिए। मैं तुम्हारे लिए सही रास्ता चुन सकता हूँ। यह सुनते ही मेरा दिल घबराने लगा। उन्होंने मेरा हाथ पकड़ने की कोशिश की, लेकिन मैंने तुरंत अपना हाथ खींच लिया और पीछे हट गई। मुझे माफ कर दीजिए साहब, मैंने धीमे स्वर में कहा, मुझे अब घर जाना चाहिए। श्री गोपाल के चेहरे पर कुछ पल के लिए अजीब सी मायूसी छा गई, लेकिन फिर वह शांत होकर बोले, जैसा तुम चाहो, मैं तुम्हें जाने से नहीं रोकूंगा, लेकिन रात बहुत हो चुकी है। सुबह होने तक यहाँ रुक जाओ, फिर मैं खुद तुम्हें तुम्हारे घर छोड़ दूंगा। मेरा मन अब और घबराया हुआ था। मैंने सोचा कि रात में अकेले बाहर जाना भी सुरक्षित नहीं होगा, इसलिए किसी तरह मैंने हिम्मत जुटाई और कमरे में ही रुकने का फैसला किया। मैंने दरवाजे को अंदर से बंद कर लिया और बिस्तर पर बैठ गई, लेकिन अब नींद का नामोनिशान नहीं था। सुबह के उजाले का इंतजार करते हुए मैं सोच रही थी कि अब आगे क्या करना चाहिए। मुझे समझ में आ गया था कि मुझे इस जगह से निकलना ही होगा, चाहे कुछ भी हो। सुबह होते ही मैंने जैसे ही खिड़की से बाहर झांका, सूरज की हल्की किरणें फैल रही थी।
मेरा मन अब और भी बेचैन हो गया था। मैंने जल्दी से अपना सामान समेटा और बाहर निकलने का फैसला किया। दरवाजे के पास पहुंची तो अचानक से श्री गोपाल आ गए। उन्होंने मुस्कुराते हुए कहा, तुम तैयार हो गई, मैं तुम्हें छोड़ देता हूँ। मैंने विनम्रता से कहा, नहीं साहब, मैं खुद ही चली जाऊंगी। पापा भी शायद रास्ते में होंगे। उन्होंने मुझे गंभीरता से देखा और बोले, सिया, मैं तुम्हें गलत समझना नहीं चाहता। तुम एक समझदार लड़की हो, लेकिन मुझे ऐसा लगता है कि तुम अभी अपनी स्थिति को ठीक से समझ नहीं रही हो। तुम्हें इस दुनिया में अकेले लड़ना पड़ सकता है और उसके लिए किसी का सहारा लेना जरूरी होता है। मैंने उनकी बातों का जवाब दिए बिना कहा, धन्यवाद साहब, लेकिन मैं अब घर जाना चाहती हूँ। उन्होंने एक गहरी सांस ली और कहा, ठीक है, जैसा तुम चाहो, लेकिन याद रखना मेरा दरवाजा हमेशा तुम्हारे लिए खुला है। जब भी तुम्हें मदद की जरूरत हो मेरे पास आ सकती हो। मैंने सिर हिलाया और घर से बाहर निकल आई। मेरे कदम भारी थे, लेकिन मन में एक अजीब सा सुकून भी था कि मैं वहां से निकल रही हूँ। बाहर आते ही ठंडी हवा ने मेरे चेहरे को छुआ और ऐसा लगा जैसे मैं एक बंधन से आजाद हो रही हूँ। रास्ते में चलते हुए मैंने यह फैसला किया कि अब मैं अपने भविष्य को खुद संवारूंगी। मुझे समझ में आ गया था कि इस दुनिया में किसी का सहारा लेने से पहले अपने आप पर भरोसा करना जरूरी है। जब मैं अपने घर पहुंची तो पापा अभी तक नहीं लौटे थे। मैंने दरवाजा खोला और अंदर गई। मुझे एहसास हो गया था कि अब मुझे ही अपने और पापा के जीवन की जिम्मेदारी उठानी होगी। मैंने उसी दिन से यह ठान लिया कि चाहे जैसे भी हो मैं अपने जीवन को बेहतर बनाऊंगी और फिर कभी ऐसी स्थिति में खुद को नहीं डालूंगी। उस सुबह ने मेरी जिंदगी का रुख हमेशा के लिए बदल दिया। घर में घुसते ही मैंने राहत की सांस ली, लेकिन साथ ही एक भारीपन भी महसूस हुआ। पापा अभी तक नहीं लौटे थे। मैं जानती थी कि वह शराबखाने में होंगे। मेरा मन अब पक्का हो चुका था कि इस तरह के जीवन से बाहर निकलने का समय आ गया है। अब मुझे अपने और पापा दोनों के लिए कुछ करना होगा। मैंने पूरे घर को देखा, छोटा सा घर, बिखरा सामान और चारों तरफ फैली गरीबी की परछाइयां। मैं जानती थी कि अगर मुझे और पापा को इस दलदल से निकालना है तो मुझे कुछ बड़ा कदम उठाना पड़ेगा। मैंने पापा की आदतों से लड़ने का फैसला किया और यह भी तय किया कि अब मैं अपनी पढ़ाई फिर से शुरू करूंगी, चाहे कुछ भी हो जाए।
अगले कुछ दिनों में मैंने श्री गोपाल के घर जाना बंद कर दिया। उन्होंने कई बार मेरे पिता से मुझे वापस भेजने का अनुरोध किया, लेकिन मैंने साफ मना कर दिया। पापा को भी धीरे धीरे समझाने की कोशिश की, हालांकि उनकी शराब की लत इतनी आसान नहीं थी, लेकिन मैंने हार नहीं मानी। मैंने अपने छोटे से गांव में ही एक सिलाई का काम शुरू किया ताकि थोड़ी बहुत आमदनी हो सके। पैसे थोड़े थोड़े जमा होने लगे और मैंने घर के छोटे मोटे खर्च पूरे करने शुरू कर दिए। पापा को इस बात का एहसास होने लगा कि अब मैं उन पर निर्भर नहीं हूँ, बल्कि घर की जिम्मेदारी संभाल रही हूँ। धीरे धीरे उनकी शराब पीने की आदत भी कम होने लगी। उन्होंने मेरे सामने कभी यह स्वीकार नहीं किया, लेकिन मैं देख सकती थी कि वह मुझ पर गर्व महसूस करने लगे थे। कुछ महीनों बाद मुझे गांव के ही एक स्कूल में बच्चों को पढ़ाने का अवसर मिला। मैंने तुरंत उस काम को स्वीकार कर लिया। यह मेरे लिए एक बड़ा कदम था क्योंकि इससे न सिर्फ मुझे आर्थिक मदद मिल रही थी, बल्कि मेरी अधूरी पढ़ाई का सपना भी पूरा हो रहा था। मैंने उस स्कूल में बच्चों को पढ़ाना शुरू किया और साथ ही अपनी पढ़ाई को भी जारी रखा। धीरे धीरे मेरा आत्मविश्वास बढ़ने लगा और मुझे यकीन होने लगा कि मैं अपने जीवन को खुद संवार सकती हूँ। अब मैं एक ऐसे मुकाम पर थी जहां मैंने अपने जीवन के बंधनों को तोड़ दिया था। श्री गोपाल और उनका घर अब मेरे लिए बीते हुए कल की बात थे। मैंने खुद को साबित किया कि मैं अपने रास्ते खुद बना सकती हूँ और दूसरों पर निर्भर नहीं रहना है। पापा भी धीरे धीरे सुधर गए थे और उन्होंने शराब पीना लगभग बंद कर दिया था। हम दोनों ने मिलकर अपने छोटे से घर को फिर से संवार लिया और हमारा जीवन अब पहले से कहीं ज्यादा बेहतर हो गया था। इस सफर ने मुझे सिखाया कि कठिनाइयां चाहे जितनी भी हों, अगर इंसान खुद पर भरोसा करे तो वह किसी भी हालात से बाहर निकल सकता है। जैसे जैसे समय बीतता गया, मेरा जीवन एक नई दिशा में बढ़ता गया। मैंने स्कूल में बच्चों को पढ़ाने के साथ साथ खुद भी पढ़ाई जारी रखी और कुछ सालों में मैंने स्नातक की डिग्री पूरी कर ली। यह मेरे लिए एक बहुत बड़ी उपलब्धि थी। मुझे कभी उम्मीद नहीं थी कि इतने कठिन हालातों से गुजरने के बाद भी मैं यहाँ तक पहुँच पाऊंगी। पढ़ाई खत्म करने के बाद मुझे एक छोटे शहर के स्कूल में स्थायी नौकरी मिल गई। यह नौकरी मेरी जिंदगी में स्थिरता और आर्थिक स्वतंत्रता लेकर आई। अब मुझे अपने भविष्य की चिंता कम थी और मैं पापा के लिए भी अच्छा जीवन सुनिश्चित कर सकती थी। मैंने एक अच्छा घर खरीदा जहां पापा और मैं आराम से रह सकें। पापा की तबीयत अब पहले से बेहतर हो गई थी।
उन्होंने पूरी तरह से शराब छोड़ दी थी और अपने पुराने समय को पीछे छोड़ चुके थे। वह अब मुझ पर गर्व करते थे और हमारे रिश्ते में भी एक नई गहराई आ गई थी। उन्होंने मुझसे एक दिन कहा, सिया, मुझे तुम पर नाज है। तुमने अपनी मेहनत और लगन से हमारी जिंदगी बदल दी। अगर तुम नहीं होती तो शायद मैं खुद को कभी नहीं संभाल पाता। उनकी ये बातें सुनकर मेरी आंखों में आंसू आ गए, लेकिन ये खुशी के आंसू थे। मैंने जो संघर्ष किया था वह अब रंग ला रहा था। मैं जानती थी कि अब हमारे जीवन में कोई भी बुरा वक्त हमें नहीं डिगा सकेगा। कुछ साल बाद मैंने शहर में अपना खुद का एक छोटा सा कोचिंग सेंटर खोल लिया, जहां मैं उन बच्चों को पढ़ाती थी जो आर्थिक रूप से कमजोर थे और पढ़ाई का खर्च नहीं उठा सकते थे। यह मेरे लिए न सिर्फ एक काम था बल्कि मेरा सपना भी था कि मैं उन बच्चों की मदद कर सकूं जो मेरी तरह कठिनाइयों का सामना कर रहे थे। पापा अब ज्यादा समय घर पर ही बिताते थे। वह बगीचे में पौधों की देखभाल करते और कुछ नई नई किताबें पढ़ने लगे थे। उनकी जिंदगी अब पूरी तरह से बदल चुकी थी और मैं उन्हें इस नए रूप में देखकर बेहद खुश थी। एक दिन पापा ने मुझसे कहा, सिया, तुमने न सिर्फ अपनी जिंदगी संवारी बल्कि मेरी भी। तुमने जो साहस और धैर्य दिखाया वह काबिले तारीफ है। मुझे अब कोई चिंता नहीं है। मुझे विश्वास है कि तुम अपने जीवन में और भी ऊंचाइयों को छुओगी। उनकी ये बातें सुनकर मैंने महसूस किया कि मेरा सफर अभी खत्म नहीं हुआ है। मैंने अपने जीवन को जिस दिशा में मोड़ा था वह सिर्फ मेरे और पापा के लिए नहीं था, बल्कि उन सभी लोगों के लिए एक प्रेरणा बन गया था जो संघर्ष कर रहे थे। अब मैं खुद को पूरी तरह से मजबूत और स्वतंत्र महसूस करती हूँ। मेरे पास एक उद्देश्य है, दूसरों की मदद करना, उन्हें सिखाना कि चाहे जीवन में कितनी भी मुश्किलें आएं उन्हें पार किया जा सकता है। मेरे पास अपने अनुभव थे और मैं उन्हें दूसरों के साथ साझा करने के लिए तैयार थी। इस तरह मेरा सफर सिर्फ मेरी कहानी नहीं रह गई थी, बल्कि उन सभी के लिए एक मिसाल बन गई जो कठिनाइयों का सामना कर रहे थे। तो दोस्तों, कहानी अच्छी लगी हो तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिए और इस कहानी को लाइक करना ना भूलें।